देखिए यहाँ पर सभी का कमेंट आ रहे थे कि सब-इंस्पेक्टर के सभी डाउट क्लियर होने वाले हैं। क्या होगा, सबसे पहले फिजिकल होगा कि एग्जाम होगा, सभी का डाउट क्लियर होने वाला है आज के इस वीडियो पर। साथ ही सब-इंस्पेक्टर का admit Card download हो चुका है या जिनका नहीं हुआ है या जिनका रजिस्ट्रेशन गुम हो चुका है उनका भी पुलिस विभाग के अनुसार लिस्ट जारी कर दिया गया है। जैसे कि देखिए छत्तीसगढ़ राजपत्र में असाधारण प्राधिकरण से प्रकाशित किया गया है कि देखिए यहाँ पर आपको किसी भी डाउट हो रहा होगा तो इसका आप कमेंट कर सकते हैं, है ना। इसके बाद मैं बात कहूँगा, देखिए जिसका डाउनलोड नहीं हो पा रहा है या डाउनलोड हो चुका है उसके बारे में बताऊँगा। देखिए सब-इंस्पेक्टर के जो एग्ज़ाम होगा, सबसे पहले देखिए यहाँ पर स्टूडेंट लोग पूछ रहे थे कि इसका एग्ज़ाम होगा या फिजिकल होगा, क्या होगा। तो देखिए यहाँ पर क्या होने वाला है। सबसे पहले तो यहाँ पर सबसे पहले शारीरिक मापदंड होगा, है ना। इसके बाद देखेंगे सबसे पहले देखिए जो सबसे पहले admit Card जारी हुआ तो इसका एग्ज़ाम के लिए नहीं हुआ है तो सबसे पहले शारीरिक मापदंड होगा। देखिए यहाँ पर जैसे कि शारीरिक मापदंड होगा, शारीरिक माप होगा, जैसे अभ्यर्थी का परीक्षण यानी कि नियम 8 के तहत जैसे उप नियम हो गया या वो योग्यता के अनुसार लिया जाएगा। जैसे कि शारीरिक माप के संबंध में विवाद में जो दशा हो गया है चिकित्सा अधिकारी का विधि से अंतिम होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपका शारीरिक मापदंड होगा। अगर शारीरिक मापदंड में आप क्वालिफाई हो जाते हैं, अगर शारीरिक मापदंड में आपका क्वालिफाई हो जाता है तो आप प्रारंभिक परीक्षा में जा सकते हैं, यानी कि प्रारंभिक परीक्षा का एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए प्रारंभिक लिखित परीक्षा के लिए देखिए सबसे पहले मैं यह बताना चाहूँगा कि हाइट यानी कि लड़कों का जो लड़कों के लिए मांगा गया 168 और लड़की का मांगा गया 153, है ना। अगर उनसे कम हो जाता है तो उसको क्वालिफाई नहीं किया जाएगा, एग्ज़ाम नहीं दे पाएगा, है ना, वहीं से उसका सिलेक्शन नहीं होगा। देखिए एग्ज़ाम नहीं देगा, है ना, एग्ज़ाम नहीं दिला पाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर प्रारंभिक लिखित परीक्षा का जो योग्य पाए जाने पर, जैसे कि देखिए यहाँ पर देखिए प्रारंभिक लिखित परीक्षा होगा, है ना, प्रारंभिक लिखित परीक्षा होगा जो उपरोक्त योग्यता के अनुसार पाए जाने पर, यानी कि हम अभ्यर्थी को बताया गया है कि सबसे पहले देखिए अगर यहाँ पर प्रारंभिक लिखित परीक्षा में अगर क्वालिफाई हो जाता है, यानी कि देखिए यहाँ पर कहने का मतलब है कि प्रारंभिक परीक्षा में जो सफल हो पाते हैं तो उसका मुख्य परीक्षा लिखित परीक्षा में एग्जाम दिला पाएगा। यानी कि प्रारंभिक लिखित परीक्षा में अगर सफल हो जाता है तो इसका सेकंड आने वाला यानी कि मुख्य लिखित परीक्षा में एग्जाम दिला पाएगा। और इसके बाद देखिए बताना चाहूँगा 300 अंकों की होता है, है ना, प्रारंभिक लिखित परीक्षा, उसके अंकों कितना होता है 300 अंकों का। और समय की बात करें तो यहाँ पर 2 घंटे का होगा। और इस परीक्षा में मुख्य रूप से सामान्य ज्ञान से संबंधित प्रश्न रहेंगे, जनरल नॉलेज से, है ना, जनरल नॉलेज से प्रश्न रहेंगे। प्रारंभिक लिखित परीक्षा के आधार पर एक गुणा सूची और मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी, जिसमें रिक्त पदों में केवल 20 गुना अभ्यर्थी को ही मुख्य लिखित परीक्षा में शामिल होने के लिए प्रवेश पत्र जारी किया जाएगा। यानी कि इसमें देखिए अगर सफल हो भी जाता है तो 20 गुना अभ्यर्थी को 20 गुना अभ्यर्थी को ही मुख्य लिखित परीक्षा में शामिल होने के लिए प्रवेश पत्र जारी किया जाएगा। अब इसके बाद बात करें मुख्य लिखित परीक्षा की। अगर प्रारंभिक लिखित परीक्षा में अगर पास हो जाता है, सफल हो जाता है, तो मुख्य लिखित परीक्षा में यह इसका एग्जाम होगा। हिंदी तथा अंग्रेजी भाषा में कोई दक्षता है तो देखिए यहाँ पर 200 अंकों का ही होगी। इसकी अवधि 2 घंटे का ही होगा। सभी अभ्यर्थियों के लिए अनिवार्य है कि हिंदी में के लिए 125 अंक, यानी कि हिंदी के लिए 125 अंक और अंग्रेजी में 75 अंक होंगे। अब ख की बात करता हूँ सामान्य ज्ञान एवं सामान्य अध्ययन की, तो परीक्षाओं 200 अंकों का ही होगा, अवधि 3 घंटे का होगा बस, यानी कि यहाँ पर 1 घंटा बढ़ जाएगा। यह परीक्षार्थी अभ्यर्थियों के लिए ही होगी, यानी कि देखिए यहाँ पर हिंदी और अंग्रेजी के लिए 200 अंकों का होगा 2 घंटे के लिए, और सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के लिए परीक्षा का 200 अंकों का होगा 3 घंटे के लिए। इसके बाद एप्टीट्यूड टेस्ट की बात करें तो परीक्षा 200 अंकों का ही होगा, अवधि 2 घंटे की होगी। इसके बाद देखिए अब चयन सूची के बारे में बात करते हैं, है ना, चयन सूची के बारे में बात करते हैं अभ्यर्थी के लिए। देखिए स्टूडेंट लोग पूछ रहे थे कि सब इंस्पेक्टर का, यानी कि यहाँ पर देखिए सूबेदार का, कि प्रथम चरण में क्या होगा। तो देखिए यहाँ पर प्रथम चरण की जो लिखित परीक्षा होगी प्राप्तांकों को जोड़कर पृथक पृथक से, यानी कि अलग से सूबेदार, उप निरीक्षक, उप निरीक्षक जो विशेष शाखा में प्लाटून कमांडर की एक, उप निरीक्षक रेडियो अंगुल चिन्ह प्रश्नाधिकार दस्तावेज की एक तथा उप निरीक्षक के कंप्यूटर से उप निरीक्षक के साइबर क्राइम के अनुसार। देखिए यहाँ पर कि एक कुल 3-3 यानी कि 3 अलग अलग गुणा गुण करके सूची एक मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। मतलब 3-3 करके अलग अलग करके इसके मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। और रिक्त पदों 5 गुना संख्या में अभ्यर्थियों को द्वितीय चरण में यानी कि द्वितीय चरण की परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा। पहले क्या बताया था आपको 20 गुना, जो पहले पेपर में सफल हो जाता है उसको 20 गुना सेकंड पेपर के लिए चुना जाएगा, उसके लिए प्रवेश पत्र जारी किया जाएगा। और यहाँ पर बोला गया है अगर सेकंड में अगर पास हो जाता है तो उसके लिए देखिए क्वालिफाई करने के लिए, है ना, फिजिकल के लिए 5 गुना संख्या में अभ्यर्थियों को द्वितीय चरण की परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा। अब अंतिम अभ्यर्थी जिस पर 5 गुना संख्या पूर्ण होती है वे सभी अभ्यर्थी जिन्हें अधिक अथवा बराबर अंक प्राप्त किए हैं, मेन इंपॉर्टेंट बात यहाँ रखा है कि देखिए जहाँ पर बराबर अंक प्राप्त किए हैं उनको द्वितीय चरण की परीक्षा में सम्मिलित किया जाएगा, भले ही अभ्यर्थी की संख्या 5 गुना से अधिक हो। अगर देखिए यहाँ पर किसी का बराबर अंक आ जाता है और 5 गुना लिया जाएगा, भर्ती बोला है, अगर बराबर अंक आ जा रहा है तो उसको भी चयनित किया जाएगा, है ना। यही आपको बताना था, यही इम्पोर्टेंट न्यूज़ थी, है ना, यही। अब इसके बाद देखिए शारीरिक दक्षता क्या होगी, इसके बाद हम देखेंगे शारीरिक दक्षता के लिए, है ना, शारीरिक दक्षता के लिए अभ्यर्थी के लिए अनिवार्य है, जो कि परीक्षा में कुल 300 अंकों का होगा। कितने अंकों का? 300 अंकों का होगा।
जिसमें प्रतिस्पर्धाएं शामिल होगी। लंबी कूद के लिए 60 अंक दिए गए हैं, ऊंची कूद के लिए भी 60 अंक दिया गया है, गोला फेंक के लिए भी 60 अंक दिया गया है, 100 मीटर की दौड़ के लिए भी 60 अंक दिया गया है, 1500 मीटर दौड़ के लिए भी 60 अंक दिया गया है। यानी कि प्रत्येक प्रतिस्पर्धाओं के लिए दिए जाने वाले अंकों को विस्तृत विवरण के अनुसार यहाँ पर दिया गया है, है ना। इसके बाद देखिए साक्षात्कार, साक्षात्कार किनका होगा और किनका नहीं होगा, तो इनको भी देख सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, अगर और अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, है ना। आने वाले वीडियो में इससे अच्छा और कंटेंट लाने की कोशिश करूँगा। अब देखिए साक्षात्कार की बात करें तो साक्षात्कार के लिए 100 अंकों का होगा और बोनस अंक की बात करें तो 10 नंबर का बोनस होगा, जो कि राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय या खेल कूद की प्रावीण्यता, यानी कि देखिए जो राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय खेलकूद के स्तर में उसको प्रमाण पत्र है उनको 10 नंबर बोनस दिया जाएगा, जिनका सीधा सीधा संचालन होता है उस खेल से, जो संघ के द्वारा किया जाता है। भाग लेने वाले खिलाड़ी को ही पात्रता होगी। देखिए यहाँ पर जो भाग लेने वाले खिलाड़ी हैं उनके लिए ही यह पात्रता होगी, उनके लिए ही बोनस अंक मिलेगा, उनको ही बोनस नंबर दिया जाएगा, उनको ही बोनस।